हेलो फ्रेंड्स, ना कोई आलू गोभी, ना कोई गोभी पनीर और ना कोई गोभी मसाला, बिल्कुल नए तरीके से आज हम बनाएँगे पनीर को भी टक्कर देने वाली गोभी की एकदम newrecipe, जो कि शायद ही आपने कभी खाई होगी, बिना क्रीम और दही के ही, वो भी बटर भी नहीं रहेगा इसमें, वो भी सिंपल तरीके से घर पर ही रखे सामानों से आज हम बनाएँगे। reciperoom में आपका स्वागत करते हैं। सबसे पहले हम एक गोभी को ले लेंगे और अच्छे से अच्छी वाली गोभी लेनी है और कीड़े उड़े ना हो उसमें, अच्छे से साफ कर लेना है उसको, गर्म पानी में डाल के फिर इसको काट लेंगे, अच्छे से टुकड़ों में काट लेना है इसको। फिर टमाटर ले लेंगे, तीन टमाटर ले लेंगे, दो प्याज ले लेंगे, थोड़ी सी लहसुन लेंगे और अदरक ले लेंगे। और एक कटोरे में हम पानी गर्म होने के लिए रखेंगे और गरम मसाला सबसे पहले डाल देंगे। वही कुछ नहीं है, बेसिक मसाले हैं, बड़ी इलायची, छोटी इलायची है, थोड़ी दालचीनी है और लौंग है दो चार। बस टमाटर को ऐसे ही थोड़ा सा चीरा लगा देंगे ताकि अच्छे से ये पक जाए। एक कटोरे में जब पानी उबल जाएगा तो सारे चीज़ हम ऐसे ही डाल देंगे, अदरक लहसुन भी डाल देंगे इसमें। पाँच मिनट तक मुश्किल से हम इसको बॉयल करेंगे, ज़्यादा देर नहीं करना। जब टमाटर अच्छे से गल जाएगा तब तक हमें इसको पकाना है। इसी बीच में हम इधर एक जार में थोड़ा धनिया पत्ती डाल दिए, लहसुन, अदरक और हरी मिर्ची, दो तीन हरी मिर्ची डाल दिए। इसको थोड़ा हम मोटा दरदरा पीस लेंगे इसको, पानी ज़्यादा नहीं डालना है और बारीक भी नहीं पीसना है उसको। इधर हमारा ये उबल रहा है अच्छे से, अभी ये अच्छे से पका नहीं है। जब तक टमाटर का ये छिलका नहीं निकलेगा तब तक हमें इसे पकाना है। और इधर गोभी जो कटिंग करके रखे थे हम, इसको भी हम पीस लिए हैं, ऐसे ही पीसना है। देखिए गोभी जो हमें पीसना है इसमें पानी बिल्कुल नहीं डालना है। इसमें हम आधा कप के करीब दूध डाल देंगे, दूध से ही हमें पीसना है इसको। दूध भी डालेंगे, अच्छा गर्म किया हुआ दूध नहीं डालना है, ठंडा दूध डालना है। और इसमें हम धनिया पत्ती सब जो पीस के रखे थे उसको हम इसमें डालेंगे। इसमें डालना है, आधा ही डालना है, पूरा नहीं डालना है इसमें। देखिए इसको हम इसमें डाल दिए। गोभी जो हम पीसेंगे ना, बारीक पीसना है, इस बात का भी आपको ध्यान रखना है। मोटा पीसेंगे तो ये अच्छा नहीं बनेगा, इसीलिए हम बार-बार बोल रहे हैं बारीक पीसना है। फिर हम एक चम्मच के करीब जीरा डाल देंगे और एक चम्मच के करीब हींग डाल देंगे और टेस्ट अनुसार हम नमक डाल देंगे। और लास्ट में हम आधा कप के करीब चावल का आटा डाल देंगे और अच्छे से इसको हम मिक्स कर देंगे और 10 मिनट के लिए हम छोड़ देंगे। इधर हमारा टमाटर भी देखिए अच्छे से पक गया है, उसको भी हम एक साइड में कर लेते हैं। और इसी बीच में हम थाली में तेल थोड़ा लगा देते हैं, जिस थाली में भी हमें बनाना है। इधर हम कढ़ाई में भी पानी गर्म होने के लिए रख दिए हैं।
और हम सेपरेटर डाल दिए हैं, थोड़ा हमारा ये अच्छे से बैठ नहीं रहा था तो हम इसमें एक प्लेट भी डाल दिए हैं। और इधर हम तेल लगाया हुआ थाली जो था इसमें हम सारे घोल को ऐसे ही फैला देंगे, अच्छे से फैलाना है चारों तरफ़ से ना, एक रंग एक बराबर कर देना है इसको, बस ऐसे ही सेट कर देना है। और इसी के ऊपर हम थाली रख देंगे सेट किया हुआ जो लिक्विड था। देखिए ऐसे ही सेट करना है और इसको हम कुछ देर के लिए ढक के पकाएँगे, 10-15 मिनट तो लग ही जाएँगे। इसको हम ऐसे ही ढक के छोड़ दिए हैं। और इधर जो हम टमाटर सब जो रखे थे, ये जब ठंडा हो गया तो इसको हम बारीक पीस लेंगे। सारे मसाले को ऐसे ही पीसना है। और थोड़ा सा मूंगफली डाल दिए हैं और थोड़ा सा काजू डाल दिए। आप चाहे तो सिर्फ काजू भी डाल सकती हैं या तो मूंगफली भी डाल सकती हैं। थोड़ी सी ही डालना है, ज़्यादा नहीं। इससे जो है ना, ये डालने से इसका क्रीमी टेक्सचर आएगा, ये टेस्ट जो है ना बहुत अच्छा आएगा इससे। बस ये थाली में अच्छे से सेट हो गया हमारा। ठंडा होने के बाद इसको हम अच्छे से काट लेंगे। देखिए ऐसे ही काटना है, आप चाहे तो छोटा पीस रखिए, बड़ा पीस रखिए, अपने हिसाब से काट लीजिए आप। ऐसे ही रख देंगे इसको थाली में, थोड़ा हवा लग जाएगा ये। बस ये हमारा अच्छे से तैयार हो गया है। इधर अब हम ग्रेवी की भी तैयारी करेंगे। फ्रेंड्स एक बार आप ज़रूर इस रेसिपी को ट्राई करना। इसको हम अब अच्छे से फ्राई करेंगे। आप चाहे तो नहीं भी फ्राई कर सकती हैं इसको, ऐसे ही भाप से जो पका है इसको ऐसे ही काट के आप ग्रेवी में डाल के खा सकती हैं। हमें ये थोड़ा अच्छा लगेगा इसीलिए हम इसको फ्राई कर दिए हैं। ऐसे ही इसको अच्छे से फ्राई कर लेना है। सारे फ्राई हो गया है हमारा। इधर हम अब सारे मसाले की तैयारी करेंगे। सारे थोड़ा सा हल्दी है, नमक है, दो तीन तेज़पात है, थोड़ा सा गरम मसाला है और थोड़ा सा किचन किंग का मसाला है। सबको पहले तेल में हम अच्छे से दो से चार बार चला लेंगे। ऊपर से हम धनिया पत्ती भी एक चम्मच के करीब डाल देंगे। लाल मिर्च का पाउडर डाल के अच्छे से हम इसको चला लेंगे और मीडियम टू लो फ्लेम ही रखना है। और जो पेस्ट पीसे थे हम, प्याज, लहसुन और अदरक सब का जो टुकड़ा था उसको इसमें हम डाल देंगे और कुछ देर तक पकाएँगे। ज़्यादा नहीं पकाना है, ऑलरेडी ये पहले ही हम इसको पका चुके हैं। देखिए ऐसे ही फ्राई करते जाना है और इसको अच्छे से चलाते जाना है ताकि ये नीचे बैठ ना जाए। बस इसी जार में हम पानी डाल के इसको साफ करके इसमें डाल देंगे। देखिए हमारा ये अच्छे से अब ग्रेवी बन के तैयार हो गया है। इससे खुशबू भी जो है ना बहुत अच्छी आ रही है। एक कप के करीब हम मटर भी इधर थोड़ा सा बॉयल कर लिए थे। देखिए हमारा एक साइड में हम मटर भी रखे हैं, इसको हम इसमें डाल देंगे। लास्ट में डालना है, ये जब अच्छे से उबल जाएगा तभी इसमें डालेंगे। और ये फ्राई किया हुआ जो था गोभी उसको भी इसमें हम डाल दिए हैं। देखिए ये इसको अब हम अच्छे से मिक्स करेंगे। फ्रेंड्स हमारी रेसिपी अच्छी लगती हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और जो नए आए हैं इस चैनल पे तो सब्सक्राइब भी ज़रूर कर दीजिएगा ना, इसमें कुछ आपका खर्चा होने वाला नहीं है।
बस ऐसे ही इसको हम अच्छे से मिक्स कर देंगे और गैस को डालने के बाद ही बंद कर देना है। बंद इसमें जब डालेंगे उसके बाद चलाएँगे ज़्यादा नहीं और गैस को बंद ही रखना है। जैसे ही डालें इसको बंद कर देंगे। देखिए हमारा ये अच्छे से गोभी की एकदम newrecipe बनके तैयार हो गया है। आप चाहे पूड़ी, पराठे, चपाती किसी के भी साथ खाइए, बहुत ही टेस्ट अच्छा आएगा। फिर मिलते हैं एक नई टेस्टी और बहुत ही आसान सी रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।